नमस्कार, मैं हूँ अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आपका स्वागत है। बात करते हैं आज के पंचांग की।
बुधवार 31 जनवरी 2024, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मुस्लिम मास रजब 19, अयन उत्तरायण ऋतु शिशिर, मास माघ पक्ष कृष्ण।
अब आपको बताते हैं आज की तिथि के साथ ही बताते हैं कि ये किस तरह आपके लिए फलदायी होने वाली है।
शुभ तिथि पंचमी पूर्णा संज्ञक तिथि पूर्वाहन ग्यारह सैंतीस तक, तदंतर षष्ठी नंदा संज्ञक तिथि है। पंचमी तिथि में समस्त स्थिर व चंचल कार्य, विवाह आदि मांगलिक कार्य, जनेऊ प्रतिष्ठा, गृह आरंभ, प्रवेश यात्रा और और अलंकारादिक समस्त कार्य शुभ सिद्ध होते हैं।
और अब बात करते हैं नक्षत्रों की। नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहने वाला है, आप पर क्या असर रह सकता है।
नक्षत्र हस्त क्षिप्र व त्र्यंगमुख संज्ञक नक्षत्र रात्रि एक आठ तक, तदंतर चित्रा मृदु व त्र्यंगमुख संज्ञक नक्षत्र है। हस्त नक्षत्र में यात्रा, विद्या, विवाह, अलंकार, दवा, गृह आरंभ व प्रतिष्ठादिक कार्य और चित्रा में शांति, पुष्टता व विवाह आदि मांगलिक कार्य आदि शुभ सिद्ध होते हैं।
और अब बताते हैं आज के योग के बारे में। जान लीजिए आज कौन सा विशिष्ट योग है।
योग सुकर्मा नामक नैसर्गिक शुभ योग पूर्वाहन ग्यारह चालीस तक, तदंतर धृति नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विशिष्ट योग सर्वार्थ सिद्धि नामक शुभ योग सूर्योदय से रात्रि एक आठ तक, तदंतर रवि योग नामक शक्तिशाली शुभ योग रहेगा। करण तैतिल नामकरण पूर्वाहन ग्यारह सैंतीस तक, तदंतर गर्भ बणिजादिक करण क्रमशः है।
अब बात करते हैं आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों की।
व्रतोत्सव आज गुरु हरिराय जयंती नवीन मत से है।
और अब नजर डालते हैं चंद्रमा की स्थिति पर, राहु काल पर और जानते हैं दिशाशूल के बारे में।
चंद्रमा चंद्रमा संपूर्ण दिवारात्रि कन्या राशि में है। दिशाशूल बुधवार को उत्तर दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज दक्षिण दिशा की यात्रा लाभदायक है। राहु काल मध्यमान से दोपहर 12 बजे से दोपहर एक तीस तक राहु काल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
बात करते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए की।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय तिथि वार नक्षत्र योग अनुसार आज विवाह, चूड़ा पहनना, कृपारारंभ, विद्यारंभ, सगाई रोका, नामकरण, अन्नप्राशन, प्रतिष्ठा, गृहारंभ, वाहन क्रय, मशीनरी प्रारंभ, जलवा मुंडन, विपनी, अक्षरारंभ, कर्णवेद आदि के शुभ मुहूर्त हैं। श्रेष्ठ चौघड़िया आज सूर्योदय से प्रातः नौ उनसठ तक लाभ व अमृत पूर्वाहन ग्यारह उन्नीस से दोपहर बारह चालीस तक शुभ तथा अपराह्न तीन बाईस से सूर्यास्त तक चर व लाभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं, जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है। बुधवार को अभिजीत नामक मुहूर्त शुभ कार्यक्रम में तयाजय है।
आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में भी बताते हैं आपको।
आज जन्म लेने वाले बच्चे या जन्म लेने वाले बच्चों के नाम श, पा, ठ, पे आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि कन्या है। कन्या राशि के स्वामी बुध हैं। इनका जन्म रजतपाद से है। सामान्यतः ये जातक समाज में अग्रणी, माननीय, परोपकारी, धनवान, भाग्यशील, सुशील, सुंदर पर शीघ्र क्रोध करने वाले और व्यसन प्रिय भी होते हैं। इनका भाग्योदय लगभग तीस वर्ष के आयु के बाद होता है। कन्या राशि वाले जातकों की दूर परे यात्रा हो सकती है। यात्रा लाभदायक रहेगी। धर्म कर्म में विशेष रुचि रहेगी।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र, चौघड़िया आदि के बारे में जाना आपने।
खास ध्यान देने वाली बात यह है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। ईश्वर से कामना करते हैं कि आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।